हे गाइस, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। और फ्रेंड्स, मैं आ गया हूं फिर से लेकर के एक लॉन्ग वीडियो। जी हाँ फ्रेंड्स, मैं एक क्रैश कोर्स फिर से लेके आ गया हूं जिसमें हम लोग सीखेंगे कंप्लीट जावा में कैसे हम ईमेल को सेंड कर सकते हैं। अब आप लोग यहाँ पे पूछेंगे कि ये वीडियो क्या इंपॉर्टेंट है, तो मैं कहूँगा जी हाँ फ्रेंड्स, ये वीडियो इंपॉर्टेंट है अगर आप कोई प्रोजेक्ट क्रिएट कर रहे हो, छोटा प्रोजेक्ट हो चाहे बड़ा प्रोजेक्ट हो, क्योंकि आपको ईमेल सेंड करने की ज़रूरत पड़ती है और अपने प्रोग्राम से तो हमेशा ईमेल को सेंड करने की ज़रूरत पड़ती है। चाहे आप कोई ई कॉमर्स का स्टोर बना रहे हो, चाहे आप कोई भी प्रोजेक्ट बना रहे हो, तो आपको वैलिडेशन वेरिफिकेशन के लिए आप ओटीपी भेजना हो या फिर कोई नोटिस भेजनी हो, तो उस केस में आपको ईमेल सेंड करने की ज़रूरत पड़ती है। और बहुत बार आप रिसिप्ट वगैरह भेजते हो तो आपको अटैचमेंट भी उसी के साथ भेजने की ज़रूरत पड़ती है। तो इस वीडियो में हम लोग कंप्लीट पहले थ्योरी देखेंगे कि कौन सी एपीआई हम लोग यूज़ करेंगे, फिर उस उन उस एपीआई की इंपॉर्टेंट क्लासेस और इंटरफेसेस क्या-क्या हैं उसके बारे में समझेंगे, कौन-कौन सी क्लासेस हमारे लिए यूज़फुल हैं और कौन से क्लासेस हम लोग इस वीडियो में यूज़ करेंगे। कंप्लीट हम पूरा थ्योरी समझाएंगे, देन हम लोग उसके बाद मूव करेंगे step by step, वो कौन-कौन से स्टेप्स हैं जो हम लोग फॉलो करके ईमेल को सेंड कर सकते हैं, मैसेज को कैसे बनाते हैं, सेशन को कैसे ओपन करते हैं, एंड then finally हम मैसेज बनाने के बाद, सेशन ओपन करने के बाद कैसे हम लोग मैसेज को सेंड कर सकते हैं आप अपने रेसिपिएंट वाले ईमेल पे। उसके बाद हम लोग सिंपली सबसे पहले ये वाला जो मैसेज सेंड कर रहे थे हम लोग नॉर्मली सेंड कर रहे होंगे, देन हम लोग फाइनली मूव करेंगे कि हम लोग अटैचमेंट कैसे अपने ईमेल के साथ ऐड कर सकते हैं। मतलब आप अपने ईमेल के साथ प्रोग्रामिंग के थ्रू ही कैसे आप कोई फोटो भेज सकते हो, कोई पीडीएफ भेज सकते हो, कैसे अटैचमेंट को भेज सकते हैं। और ये सारा काम हम step by step करेंगे। हम थोड़ा सा दिमाग में रखेंगे कि आप बिगिनर हो, पहली बार सीख रहे हो, तो आपको एकदम मतलब बड़े चीज़ों को तोड़ तोड़ के समझाएंगे तो ज़्यादा अच्छे से समझ में आएंगे, समझ में आएगा। सो इस वीडियो में कंप्लीट हम स्क्रैच से स्टार्ट करेंगे और प्रोग्रामिंग कोड तक चलेंगे, step by step आपको सिखाऊंगा कैसे हम ईमेल को सेंड कर सकते हैं। तो आप ये वीडियो फुल्ली कंप्लीट है। बहुत सारे लोग, मैंने कुछ वीडियोस ऑलरेडी बनाई हैं कि आप ईमेल को कैसे सेंड करोगे, बट उसमें शॉर्टकट्स थे। वहाँ पे लोग पूछते थे कि सर आप अपने कोड का एक्सप्लेनेशन दीजिए, या फिर वहाँ पे शॉर्टकट मैंने यूज़ किया था। सिंपली मैं बता दूं, मैंने कोड बनाया था उसी की जार फाइल आपको दे दी थी। यहाँ पे हम स्क्रैच से बनाएंगे सारी चीज़ें और सारी चीज़ें मैं आपको सिखाऊंगा कि ये कोड किस लिए है, ये कोड किस लिए है। सो ये वीडियो सबके लिए इंपॉर्टेंट है। अब बिना किसी टाइम को वेस्ट किए चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पे और सीखते हैं क्या मेल एपीआई क्या होती है जावा में, उसको कैसे कोड करेंगे और ईमेल को कैसे भेजेंगे। आपको क्या करना है, बस हमें सपोर्ट करने के लिए, ऐसे ही कोर्सेज पाने के लिए सिंपली नीचे दिए गए रेड बटन को क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लेना है और एक लाइक तो ज़रूर बनता है क्योंकि मैं ऐसे ही वीडियोस लाता रहता हूँ। चलते हैं और मैं आपको सिखाता हूँ कैसे आप java programming को यूज़ करके, जीमेल को यूज़ करके ईमेल को सेंड कर सकते हो।
ऑलराइट गाइस, तो हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं sending email using Java programming language. हम लोगों ने काफ़ी Videos में ये बात की है कि हम लोग ईमेल सेंड करना हमारे Project के लिए या हमारे प्रोग्राम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। फिर वो चाहे आपका कोई स्टोर हो, आपको नोटिफिकेशन सेंड करना हो, या आपको ओटीपी भेजना हो, या आपको कोई पासवर्ड रिसेंट लिंक भेजना हो, वो ये सारा काम मोस्टली किससे होता है, ईमेल से होता है। लेकिन अगर आप java programming language में या जावा के किसी भी फ्रेमवर्क पे काम कर रहे हो और अगर आपको ईमेल सेंड करना पड़ गया तो आपको यही तरीका अपनाना पड़ेगा जो तरीका मैं आपको सिखाने वाला हूँ, क्योंकि पूरे जावा में सही तरीका है, यही ईमेल एपीआई दी गई है जो ईमेल को सेंड करने के लिए हमारे लिए हेल्पफुल है। तो इस वीडियो में हम लोग कंप्लीट यही चीज़ देखेंगे कैसे हम लोग java programming language की हेल्प से हम लोग कैसे ईमेल को सेंड कर सकते हैं। और मैं यहाँ पे दोनों तरीका बताऊंगा, आप कैसे नॉर्मल टेक्स्ट को भेज सकते हो, साथ ही साथ में किसी भी अटैचमेंट को भेज सकते हो। अगर आपके पास रिसिप्ट है तो उस रिसिप्ट को भी कैसे आप पीडीएफ के फॉर्म में है या पीएनजी के फॉर्म में है तो कैसे उसको सेंड कर सकते हो। तो बिना किसी टाइम को वेस्ट हुए स्टार्ट करते हैं। सब ऑलरेडी चीज़ें मैं पहले बता चुका हूँ, लेकिन फिर भी हम लोग यहाँ पे स्टार्ट करते हैं, इंट्रोडक्शन देखते हैं। तो जावा में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि कैसे हम लोग ईमेल को सेंड करते हैं। तो ईमेल को सेंड करने के लिए जावा में हमें मिल गई है जावा मेल एपीआई। जैसे हमारे पास कलेक्शन फ्रेमवर्क की एपीआई है, जैसे सर्वलेट की एपीआई है, वैसा ही हमारे पास एक जावा मेल एपीआई है। इस एपीआई के अंदर बहुत सारी क्लासेस और इंटरफेसेस हैं जो हमारी हेल्प करती हैं ईमेल को कंपोज करने के लिए। कंपोज कर सकते हैं इन क्लासेस और इंटरफेसेस की हेल्प से ईमेल को। देन हम लोग सेशन ओपन कर सकते हैं, देन हम लोग उसको सेंड कर सकते हैं। मतलब अलग-अलग तरीके के हम लोग काम कर सकते हैं ईमेल से रिलेटेड इस मेल एपीआई में जो क्लासेस हमारे पास हैं। इसका मतलब ये मेल एपीआई हमारी हेल्प करेगी ईमेल को सेंड करने के लिए। अब जब मैं बात कर रहा हूँ ईमेल एपीआई, तो आपको ईमेल एपीआई के क्लासेस के बारे में नॉलेज होनी चाहिए, तभी आप चीज़ें सेंड कर पाओगे, रिसीव कर पाओगे, फॉरवर्ड कर पाओगे। चीज़ें नहीं मीन्स ईमेल को सेंड रिसीव कर पाओगे या और भी ऑपरेशंस परफॉर्म कर पाओगे। तो बेसिकली अगर मैं जावा मेल एपीआई की बात करूं तो जावा मेल एपीआई की हेल्प से हम लोग ईमेल को कंपोज कर सकते हैं, राइट कर सकते हैं और इसको सेंड कर सकते हैं। अन्य ईमेल से रिलेटेड अन्य अन्य तरीके के काम कर सकते हैं, डिफरेंट डिफरेंट टाइप के काम कर सकते हैं। तो basically it is a platform and protocol independent framework to build mail and messaging applications. तो ये बेसिकली हमारा platform independent and protocol independent framework है जिसकी हेल्प से हम mail and messaging related applications को क्रिएट कर सकते हैं इस मेल एपीआई की हेल्प से। तो हमें बेसिकली दो जार फाइल चाहिए होगा। एक हमें जार फाइल जो चाहिए होती है वो एक्टिवेशन डॉट एक्टिवेशन वाली फाइल होती है और एक हमें मेल वाली फाइल चाहिए होती है। तो बेसिकली दो फाइल हमें चाहिए होती है, उसको लगानी होती है। तो अब इन दो, एक मेल डॉट जार फाइल होती है और एक एक्टिवेशन डॉट जार फाइल होती है। तो हमें अगर मेवन प्रोजेक्ट है, क्योंकि हम लोग बेसिकली फोकस करते हैं मेवन पे, तो अगर हम मेवन यूज़ कर रहे हैं as a project management tool, तो बेसिकली हमें सिर्फ एक डिपेंडेंसी लगानी होगी। इसकी आर्टिफैक्ट आईडी, आर्टिफैक्ट आईडी मिल जाएगी जावा एक्स डॉट मेल, या फिर ग्रुप आईडी आप कॉम डॉट सन डॉट मेल, बस आप ये लगा दो, दोनों जार फाइल आपके प्रोजेक्ट में आ जाएंगे। मतलब रिक्वायर्ड मेल एपीआई की जार फाइल्स अपने आपके प्रोजेक्ट में अपने आप से आ जाएंगे। तो हम लोग क्योंकि काम करेंगे मेवन प्रोजेक्ट पे, तो हम सिर्फ यही डिपेंडेंसी लगाएंगे। बट अगर आप मेवन प्रोजेक्ट नहीं बना रहे हो, मैं सब कुछ डिटेल कर दे रहा हूँ, तो आपको दो जार फाइल चाहिए होंगी, एक मेल डॉट जार फाइल चाहिए होगी और एक एक्टिवेशन डॉट जार फाइल चाहिए होगी। सो आप ये दोनों फाइल को इंक्लूड कर लीजिएगा अपने प्रोजेक्ट में, देन जो मैं बताने जा रहा हूँ वो काम करिएगा। सो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है, आप सबसे पहला स्टेप है, आप प्रोजेक्ट बनाने के बाद डिपेंडेंसी जरूर से ज़रूर लगाएं। अब आप लोग कहोगे डिपेंडेंसी क्यों लगाएं, क्योंकि आपको ये जावा मेल एपीआई चाहिए ना, जावा मेल एपीआई के अंदर जितने भी क्लासेस हैं वो चाहिए, तो आपको कहाँ मिलेंगे, जार फाइल में मिलेंगे। तो या तो अगर आप जार मतलब सिंपल प्रोजेक्ट यूज़ कर रहे हो तो आप यहाँ पे mail dot jar and activation dot jar दोनों चीज़ आप लगा दो, या आप सिंपली मेवन प्रोजेक्ट अगर आप यूज़ कर रहे हो तो आप सिंपली यहाँ पे एक डिपेंडेंसी नेट से उठा लीजिएगा, या मैं जो फाइल दूंगा वहाँ से उठा के सिंपली अपने पॉम डॉट एक्सएमएल में चिपका दीजिएगा। जिसको थोड़ा सा भी नॉलेज है मेवन प्रोजेक्ट क्या होता है, सिंपल प्रोजेक्ट क्या होता है, वो हमारी बातें शायद समझ रहा होगा, लेकिन जिसको थोड़ा सा भी नॉलेज नहीं है वो थोड़ा काम करेगा तो हो जाएगा, आपको परेशान होने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। चलते हैं और आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे हम लोग देखते हैं कि कौन-कौन सी क्लासेस इंपॉर्टेंट हैं जावा मेल एपीआई में, और कुछ क्लासेस जो हम लोग यूज़ करेंगे उस क्लासेस बारे में सीख लेते हैं। देन हम कोड पे चल के अप्लाई करते हैं और स्टेप्स में बताता हूँ कि आप कितने आसानी से मेल एपीआई को फ्रॉम स्क्रैच भेज सकते हो, क्योंकि यहाँ पे मैं कोई प्रीबिल्ड कोड नहीं उठा के कॉपी पेस्ट करूँगा। तो सबसे पहले जो क्लास हम लोग यूज़ करेंगे वो क्लास है java dot util dot properties. ये कोई मेल एपीआई की क्लास नहीं है, मैं आपको बता दूं, ये सिंपल प्रॉपर्टीज़ क्लास है की वैल्यू पेयर को बिल्ड करने के लिए। तो बेसिकली अगर यहाँ पे बात करूँ तो प्रॉपर्टीज मतलब सिंपली इसके अंदर हम की वैल्यू पेयर रख सकते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल अगर हम लोग यहाँ पे यूज़ करते हैं path, path, path and path के अंदर हम लोग पाथ रख देते हैं जावा का। सो बेसिकली इसी तरीके से वैल्यूज़ को ये क्लास क्या करती है, रिप्रेजेंट कर सकती है। पाथ इसकी की हो जाएगी एंड जावा इसकी वैल्यू हो जाएगी। तो इसके अंदर बहुत सारे आप पाथ, बहुत सारे की वैल्यू पेयर के एलिमेंट को रख सकते हो, प्रॉपर्टीज फाइल को भी लोड करा सकते हो। तो अगर इसकी डेफिनेशन मैंने यहाँ पे लिख रखी है, the properties class represent a persistent set of properties, मतलब सेट ऑफ प्रॉपर्टीज जो स्टोर की जा सके उनको रिप्रेजेंट कर, कर सकती हैं। अब ये, ये जो प्रॉपर्टीज इनको हम लोग लोड कर सकते हैं स्ट्रीम में, या फिर हम लोग स्ट्रीम में सेव भी कर सकते हैं, और स्ट्रीम किसी फाइल से कनेक्टेड हो सकती है तो वो फाइल में डेटा चला जाएगा, या कहीं से भी कनेक्टेड होगी तो वो डेटा चला जाएगा। मैं अभी प्रोग्राम जब बनाऊंगा तो मैं आपको ये चीज़ दिखाऊंगा कि कैसे हम लोग अपने सिस्टम की प्रॉपर्टीज़ को लोड कर सकते हैं। सिस्टम की प्रॉपर्टीज़ का मतलब सिस्टम का क्लास पाथ, सिस्टम का पाथ। तो बहुत आसान है, एक हमारे पास सिस्टम नाम की क्लास है, इस सिस्टम नाम की क्लास से हम dot load property call properties call करके या गेट प्रॉपर्टीज कॉल करके हम लोग सिस्टम की प्रॉपर्टीज़ को लोड कर सकते हैं। बहुत ही आसान है। अब आप लोग कहोगे कि मेथड्स मुझे याद नहीं रहते, तो मैं हमेशा कहता हूँ आपको मेथड्स याद रखने की ज़रूरत नहीं है। मेथड्स के लिए आपको डॉक्यूमेंटेशन दिया गया है, मेथड्स के लिए आपको इतनी इंटेलिजेंट आईडीज़ दी गई हैं, जैसे इक्लिप्स, नेटबीन्स, इंटेलिजे, तो इतनी सारी आईडीज़ इंटेलिजेंट उन लोग के पास इंटेलिजेंसी है जो आपको सजेशन प्रोवाइड कर सके, तो आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं है। तो ये वाली क्लास हम लोग यूज़ करेंगे प्रॉपर्टीज़ को बिल्ड करने के लिए। जैसे इसके अंदर हम लोग पोर्ट रखेंगे, होस्ट रखेंगे, एसएसएल हम लोग यूज़ करेंगे कि नहीं यूज़ करेंगे, वो सारी इन्फॉर्मेशन हम लोग इसके अंदर रखेंगे। तो आप मोटे-मोटे शब्दों में समझो कि प्रॉपर्टीज़ के अंदर हम लोग इन्फॉर्मेशन रखेंगे की वैल्यू पेयर के फॉर्मेट में। जो नेक्स्ट क्लास हम लोग यूज़ करेंगे वो बेसिकली मैसेज क्लास है। ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्लास है। कौन सी क्लास है? ये बेसिकली मैसेज क्लास है। अब मैसेज क्लास बेसिकली इस मैसेज क्लास के अंदर सपोज सपोज ये हमारा एक कटोरा है, एक बाल्टी है जिसके अंदर हम लोग मैसेज रखेंगे। तो आप देखोगे यहाँ पे लिख भी रखा है this class model and email message, मतलब इसके अंदर हम लोग एक ईमेल मैसेज को स्टोर कर सकते हैं। ये एक मॉडल है, मतलब एक टाइप है जिसके अंदर हम लोग अपने मैसेज को रख सकते हैं। तो यहाँ पे देखो to send a message a sub class of message, मतलब इसकी एक सब क्लास है जिसका नाम है माइम मैसेज। इस मैसेज को यूज करेंगे। Is instantiated, the attribute and content are filled in it. इसके बाद सबसे पहले हम लोग माइम मैसेज जो कि सब क्लास है मैसेज की, उसको हम लोग उसका ऑब्जेक्ट बनाते हैं, उसके अंदर हम लोग एट्रीब्यूट्स और कंटेंट को फिल कर देते हैं and message is sent using transport dot send method. Then हम लोग ट्रांसपोर्ट क्लास का सेंड मेथड यूज करके इस मैसेज को सिंपली फॉरवर्ड कर देते हैं। इतना समझने की ज़रूरत है कि हम लोग इस मैसेज क्लास की हेल्प से हम लोग अपने मैसेज को स्टोर करते हैं, रखते हैं। मतलब कहाँ रखते हैं? इस मैसेज क्लास के एक सब क्लास जिसका ना, नाम है माइम मैसेज। तो आप जब भी मैं बोलूँ कि आप मैसेज को कंपोज कर लीजिए, that means आपको एक ऑब्जेक्ट बनाना है किसका, माइम मैसेज। इस मैसेज के सब क्लास का एक ऑब्जेक्ट क्रिएट करना है। तो आप सिंपली दो क्लासेस समझ गए। अगर मैं आगे बढ़ूँ तो आपके पास और भी बहुत सारे क्लासेस हैं। जैसे फॉर एग्जांपल आपके पास एक मैसेजिंग एक्सेप्शन है। अगर कोई मैसेज सेंडिंग के दौरान कोई भी एरर आएगी रन टाइम पे, तो वहाँ पे हमें मिलेगी क्या, उसको उस एरर को, रन टाइम एरर को रिप्रेजेंट करने के लिए हमारे पास मैसेजिंग एक्सेप्शन है। तो ये सारी ये सारी मैसेजिंग से रिलेटेड जितनी भी एक्सेप्शंस है उनकी ये बेस क्लास है, बेस एक्सेप्शन क्लास है। तो आप आई थिंक आप समझ पा रहे होंगे, this is the base class for all exception thrown by messaging classes. तो जितनी भी मैसेजिंग क्लासेस एक्सेप्शन थ्रो करेंगे रन टाइम पे, उनकी सबसे पेरेंट क्लास है मैसेजिंग एक्सेप्शन। जैसे हम लोग जब एसक्यूएल से एसक्यूएल या फिर माईएसक्यूएल या JDBC में काम करते हैं तो वहाँ पे एसक्यूएल एक्सेप्शन होती है और जितने भी डेटाबेस रिलेटेड एक्सेप्शन है उनकी वो टॉप बेस क्लास है। वैसे यहाँ पे भी मैसेजिंग, जितने भी मैसेजिंग क्लासेस एक्सेप्शन थ्रो करेंगी उनकी ये जो है वो टॉप बेस क्लास है। अगर हम मैसेजिंग एक्सेप्शन को कैच कर लें तो हाँ, इसका मतलब आप बेफिक्र रहिए, आपने सारी मैसेजिंग क्लासेस से थ्रो की गई एरर या फिर एक्सेप्शंस को कैच कर लिया है। तो आप सोचो जब भी एरर आएगी मैसेज को सेंड करते समय एक्सेप्शन आएगी रन टाइम पे, तो अगर मैं रन टाइम पे रन टाइम एरर, एरर बोल रहा हूँ तो वो भी एक तरह की एक्सेप्शन है। अब कोई, कोई मुझे कमेंट में ये न, ये मत बताने लगेगा कि सर आप एरर बोल रहे हैं जबकि वो एक्सेप्शन है। तो रन टाइम एरर ही क्या होती है, एक्सेप्शन होती है। तो यहाँ पे अगर आप मैसेजिंग एक्सेप्शन को कैच कर लेंगे दैट मीन्स आप सारे मैसेजिंग क्लासेस द्वारा थ्रो की गई एरर्स को कैच कर रहे हो, कोई दिक्कत नहीं है। आई थिंक समझ पा रहे होगे। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं यहाँ पे पासवर्ड ऑथेंटिकेटर, तो ये पासवर्ड ऑथेंटिकेटर के पास सिंपली यूजर नेम और पासवर्ड रखा होता है। तो जब भी ऑथेंटिकेटर यूज कर, हो, यूज ऑथेंटिकेट करता है तो ये पासवर्ड ऑथेंटिकेटर से ही अपना पासवर्ड और, अ, नेम उठा के ऑथेंटिकेट करता है। तो अगर यहाँ बात करें तो simply this class is a simply repository for user name and password. तो ये रिपोजिटरी है, दैट मीन्स ये सिंपल इसके अंदर यूजर नेम पासवर्ड होगा। तो जब ऑथेंटिकेटर यूज़ करेगा तो वो पासवर्ड ऑथेंटिकेटर का यूज़ करेगा और पासवर्ड ऑथेंटिकेटर के पास यूजर नेम पासवर्ड होगा, वो यहाँ से उठा के ऑथेंटिकेट चेक कर लेगा कि ये बंदा वैलिड है कि नहीं जो बंदा भेजने जा रहा है। तो यहाँ पे मैसेजिंग एक्सेप्शन भी देख लिया, पासवर्ड ऑथेंटिकेटर भी देख लिया, और भी कुछ क्लासेस जो यूज़ होंगी, मैसेजिंग एक्सेप्शन तो देख ही लिया। हाँ, सेशन, ये सेशन इंपॉर्टेंट है, ये क्लास ऑलरेडी हम लोग क्या कर चुके हैं, ये क्लास ऑलरेडी हम लोग डन कर चुके हैं, तो इसको हम लोग फिर से नहीं समझेंगे, ये ऑलरेडी स्लाइड में कहीं दोबारा आ गया है। अगर मैं सेशन की बात करूं तो ये एक सबसे इंपॉर्टेंट सेशन क्लास है, ये रिप्रेजेंट करता है मेल सेशन। मेल सेशन का मतलब बेसिकली जब तक इस, जब ये सेशन ओपन करोगे तभी आप मेल को सेंड कर पाओगे, अगर ये सेशन ओपन नहीं करोगे तो मेल को सेंड नहीं कर पाओगे। तो इसीलिए मैंने यहाँ पे लिखा है session class represents a mail session. तो पर्टिकुलरली मेल सेशन इंपॉर्टेंट है, पहले आपको मेल सेशन ओपन करना पड़ेगा, देन मैसेज को कंपोज करना पड़ेगा, देन अपने ईमेल को सेंड करना पड़ेगा। सो इसीलिए सेशन क्लास इंपॉर्टेंट है। अगर आपको और डॉक्यूमेंटेशन देखना है, इसके बारे में जानना है, तो आप जरूर इंटरनेट करिए, गूगल करिए और वहाँ पे इसके बारे में, सेशन के बारे में एकदम सीखिए, क्योंकि ये वीडियो हल्का सा बिगिनर फ्रेंडली है, जो स्टार्ट कर रहे हैं या बिगिनर हैं या इंटरमीडिएट भी सीख सकते हैं, बट मैं ज़्यादा डीप में थ्योरी में नहीं जा रहा हूँ। अगर और बात करें तो transport, transport this is a abstract class that model a message transport. तो बेसिकली अगर मैं डायरेक्टली बोलूँ तो इस ट्रांसपोर्ट के पास सेंड मेथड है जो कि स्टैटिक है, तो हम लोग ट्रांसपोर्ट डॉट सेंड कॉल करके अपने मैसेज को भेजेंगे। मैं यहाँ पे बता दूं, जब भी मैसेज भेजना होगा, सपोज आपके पास माइम मैसेज है तो आप transport, transport dot send use करोगे और अपना मैसेज यहाँ पे पास कर दोगे, दैट्स इट। ये क्या करेगा, ट्रांसपोर्ट का जो सेंड, सेंड मैसेज है ये आपके मैसेज को सिंपली सेंड कर देगा, दैट्स इट, आपका मैसेज सेंड हो जाएगा। तो ट्रांसपोर्ट की हेल्प से हम मैसेज को सेंड करते हैं, दैट्स इट। ये एब्स्ट्रैक्ट क्लास है जो मॉडल ऑफ मैसेज ट्रांसपोर्ट। तो ट्रांसपोर्ट का बेसिकली मतलब ये होता है भैया, आप सपोज आपके पास कोई कारखाना है तो आप अपने डेटा को ट्रांसपोर्ट करते हो यहाँ से लेके वहाँ, एक्सपोर्ट इंपोर्ट करते हो, तो ये यहाँ पे ये मीनिंग वही हमें प्रोवाइड करवा रहा है। आगे नेक्स्ट चलें तो ये, ये भी एक इंपॉर्टेंट क्लास है, इंटरनेट एड्रेस।
This class represents our internet email address using syntax of RFC 822। तो ये बेसिकली स्टैंडर्ड है, इस स्टैंडर्ड में ईमेल एड्रेस को रिप्रेजेंट करता है इंटरनेट एड्रेस क्लास। तो बेसिकली हम जब अपने मैसेज को या हम जब कहीं भी अपने ईमेल को देंगे R F C eight two two standard में, तो हम लोग इस क्लास को यूज़ करेंगे, इंटरनेट एड्रेस का ऑब्जेक्ट बनाएंगे और अपना ईमेल एड्रेस सिंपली पास कर देंगे, दैट्स इट। ठीक है, सो ये बेसिकली इंटरनेट एड्रेस हमारे रिप्रेजेंट करता है इंटरनेट ईमेल एड्रेस किस स्टैंडर्ड के सिंटेक्स में, R F C eight two two standard के सिंटेक्स में। अगर आपको ज़्यादा जानकारी चाहिए तो आप नेट पे ये वाला स्टैंडर्ड देख सकते हो, R F C eight two two, R F C eight two two डालिए तो वहाँ उसके सिंटेक्स के बारे में चीज़ें पता चल जाएंगी। लेकिन अगर जावा यूज़ करो तो आपको इतना जानकारी नहीं चाहिए, सिंपली आप ये समझो कि हमें इंटरनेट एड्रेस का ऑब्जेक्ट क्रिएट करना है अगर इस सिंटेक्स में अपने ईमेल एड्रेस को रिप्रेजेंट करना है। तो जब भी हमें ईमेल एड्रेस देना होगा तो हम इसी क्लास का ऑब्जेक्ट क्रिएट करेंगे और ईमेल सिंपली पास कर देंगे। अब ऑब्जेक्ट क्रिएट करने का मतलब डायरेक्ट अगर इसके पास कोई भी कंस्ट्रक्टर नहीं होगा तो कोई फैक्ट्री मेथड हमें मिल जाएगा काम करने के लिए। सो, ये सब रही क्लासेस। तो बेसिकली माई मैसेज ये सब चीज़ हम बता चुके हैं, फिर भी आप इसको एक बार देख लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा। अभी आपको क्लियर क्लियर चीज़ें तभी पता चलेगी जब हम लोग कोड करेंगे, मैसेज को कैसे सेंड करेंगे। तो मैसेज को सेंड करने के बेसिकली तीन पार्ट हैं, तीन स्टेप हैं। अब क्या क्या स्टेप हैं? सबसे पहले आपको सेशन चाहिए होगा, तो मैं बता देता हूँ लिख करके, मैं बता देता हूँ जो ऊपर ऊपर है गेट द सेशन, जो अभी मैंने सेशन बात किया था, सेशन क्लास का ऑब्जेक्ट चाहिए तो हम लोग निकाल लेंगे, देन अपना मैसेज कंपोज कर लेंगे, compose the message and then हम ट्रांसपोर्ट डॉट सेंड की हेल्प से सेंड कर देंगे, सेंड द मैसेज. तो ये बेसिकली तीन स्टेप हैं, इनको आप अपने माइंड में रखिएगा। बाकी मैं step by step कोड में बताता हूँ कैसे हम लोग इन सारी क्लासेस को यूज़ करने वाले हैं। तो अब अब आगे का पार्ट जो है वो दो हिस्सों में है, क्योंकि मैं दोनों चीज़ बताने वाला हूँ यहाँ पे, कैसे आप सिंपल टेक्स्ट भेजोगे एंड देन आप कैसे आप अटैचमेंट भेजोगे। तो सबसे पहले हम लोग सिंपल टेक्स्ट की बात करते हैं, देन हम लोग अटैचमेंट भेजते हैं। और ट्रस्ट में अगर आपने वो चीज़ें सीख ली तो वही चीज़ें आपके प्रोजेक्ट में यूज़ होंगी या कहीं भी ईमेल सेंडिंग के लिए यूज़ होगी। तो हम लोग यहाँ पे यूज़ करने वाले जीमेल। नॉर्मली आप जीमेल सर्वर नहीं है आपके पास तो आप दूसरी दूसरे सर्वर का भी यूज़ कर सकते हो, बट हम यहाँ पे जीमेल सर्वर को यूज़ करके ईमेल को सेंड करेंगे। आप step by step कोड में चलते हैं, देन देखते हैं। हम लोग ओपन करते हैं अपना इक्लिप्स आईडी एंड देन वहाँ पे हम चीज़ें समझाते हैं। और ईमेल में क्या आपको कॉन्फ़िगरेशन करनी है, जीमेल जो आपके पास अकाउंट है जिससे मैसेज को भेजना है उसमें क्या कॉन्फ़िगरेशन करनी है, ये सब चीज़ें मैं आपको बताता हूँ। चलते हैं आईडी पे देन. तो गाइस हम लोग यहाँ पे अपने इक्लिप्स आईडी पे आ गए हैं और हमने हमने यहाँ पे इक्लिप्स आईडी ओपन कर ली है और हम यहाँ पे इस चीज़ को दो हिस्सों में डिवाइड करेंगे। मतलब सबसे पहले हम लोग नॉर्मल ईमेल को सेंड करेंगे, टेक्स्ट जिसके अंदर होगा, देन हम लोग क्या करेंगे, अटैचमेंट भेजेंगे। तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, एक प्रोजेक्ट बना लेते हैं, मेवन प्रोजेक्ट। देन उसके बाद क्या क्या रिक्वायरमेंट है, क्या क्या सेटिंग्स करनी है, मैं आपको step by step लेके चलता हूँ। सबसे पहले आप सिंपली फाइल पे जाइए, न्यू पे जाइए और यहाँ एक मेवन प्रोजेक्ट पे क्लिक कर लीजिए, नेट ऑन कर लीजिएगा सिंपली। यहाँ पे देखो मेरे में नेट ऑन है और सिंपली आप यहाँ पे कहाँ पे बनाना है प्रोजेक्ट ये क्रिएट चूज़ कर लीजिए। तो सिंपली मैं यहाँ पे चलता हूँ सिंपल एफ ड्राइव में, लेट्स कोड में एंड यूट्यूब के अंदर एंड सिंपली जावा के अंदर चलता हूँ। एंड सिंपली यहाँ पे मुझे प्रोजेक्ट बनाना है क्योंकि मुझे अलग जगह नहीं बनाना है, क्योंकि बार बार इतने सारे प्रोजेक्ट हो जाते हैं कि खो जाते हैं, ठीक है। सिंपली नेक्स्ट पे क्लिक करूँगा और यहाँ पे मेवन आर्कटाइप क्विक स्टार्ट पे क्लिक करूँगा। सिंपल कोड जावा का एप्लीकेशन है, अगर वेब वगैरह होता तो अलग मैं आर्कटाइप यूज़ करता, आर्टिफैक्ट आईडी, बट वो प्रोजेक्ट मैं यूज़ करूँगा जिसमें मेवन आर्कटाइप क्विक स्टार्ट है, ठीक है। हाँ, यहाँ देखो कैटलॉग में इंटरनल चेक है, तो आप अगर इंटरनल नहीं है तो आप यहाँ सबसे पहले इंटरनल चेक करिएगा, देन आप यहाँ पे मेवन आर्कटाइप क्विक स्टार्ट थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करने पे आएगा बट मिल जाएगा 1.1। नेक्स्ट कर दूंगा। यहाँ पे अपनी कॉन्फ़िगरेशन दे दीजिए, तो मैं यहाँ पे ग्रुप आईडी दे रहा हूँ। ग्रुप आईडी बेसिकली आपके प्रोजेक्ट को यूनिकली आइडेंटिफाई करता है, तो यहाँ पे आप कुछ पैकेज के हिसाब से कुछ भी दे सकते हो। तो मैं यहाँ दे दूँगा com dot learn code with Durgesh, ठीक है। हल्का सा बड़ा हो जाएगा तो आप छोटा दे सकते हो, इसका शॉर्ट फॉर्म यूज़ कर सकते हो L L C W D, learn code with Durgesh, L C W D. तो मैं शॉर्टकट यूज़ कर ले रहा हूँ L C W D, learn code with Durgesh. Artifact I D जो मैं यूज़ करूँगा वो यूज़ करूँगा, मतलब प्रोजेक्ट का नाम, तो मैं यहाँ पे यूज़ करूँगा ईमेल या फिर email underscore sending, email sending project का नाम ईमेल सेंडिंग, ठीक है। और आप यहाँ पे पैकेज स्पेसिफाई कर सकते हो, तो मैं com dot L C W D use करूँगा। सिंपली ये अपने हिसाब से आप इसको भर लीजिएगा एंड सिंपली आप फिनिश कर दीजिएगा। ये थोड़ा सा टाइम लगाएगा, ऑब्वियसली बात है, बट लगाने के बाद ये परफेक्टली क्या करेगा, आपके प्रोजेक्ट को बिल्ड कर देगा। और इंटरनेट आप ऑन कर दीजिएगा तो आप देखोगे यहाँ पे प्रोजेक्ट आ गया है ईमेल सेंडिंग, और S R C slash main slash Java के अंदर आपको यहाँ पे एक आपका मेन एप्लीकेशन मिल गया, जहाँ पे जिस ए, ये ऐसी क्लास है जिसके अंदर आपका मेन मेथड है, तो इस मेन मेथड में हमें कोडिंग करनी होगी। एंड सिंपली सब कुछ डन है। मेवन डिपेंडेंसीज में अभी देखो जे यूनिट की सिर्फ डिपेंडेंसी है, आप देख लो यहाँ पॉम डॉट एक्सएमएल में सिर्फ आपके पास देखो जे जे यूनिट की डिपेंडेंसी आपने लगा के रखी है। सो परफेक्ट है, आप इस एप्लीकेशन को रन कर सकते हो, रन करके चेक कर सकते हो कि चल रहा है कि नहीं चल रहा। सो अभी तक तो फिलहाल हमारा एप्लीकेशन परफेक्टली चल रहा है, हेलो वर्ल्ड आ रहा है। आप देखो यहाँ पे सबसे पहले ईमेल को सेंड करना है, तो हम लोग जीमेल यूज़ कर रहे हैं, तो आप लोग के पास यहाँ पे एक जीमेल का अकाउंट होना चाहिए। सो यहाँ पे we need we need Gmail account, Gmail account, क्योंकि हम लोग जीमेल यूज़ कर रहे हैं तो आपके पास जीमेल का अकाउंट होना चाहिए, अकाउंट, ठीक है। सो मेरे पास एक अकाउंट है, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ टेकसॉफ्ट इंडिया 2018, 2018 at the rate Gmail dot com. तो इस ईमेल आईडी से हम लोग भेजने वाले हैं, तो इसका पासवर्ड वगैरह मेरे पास है सब कुछ। अगर आपके पास नहीं है तो आप एक नई क्रिएट कर लीजिए, ठीक ठीक है। तो यहाँ मैं तो रिकमेंड करूँगा create a new Gmail account, और एक बार अकाउंट क्रिएट हो जाएगा सो आपको लॉगिन करना पड़ेगा एक सेटिंग करने के लिए। मैं बताता हूँ, आप आ जाइए यहाँ पे और यहाँ पे आप आइए और गूगल पे सर्च करिए, यहाँ पे गूगल अकाउंट, गूगल अकाउंट आप सर्च कर लीजिएगा और जो सबसे पहले वेबसाइट ओपन होगी W W dot Google dot com, simply इसको ओपन कर लीजिएगा। एंड ओपन करने के बाद यहाँ पे गो टू गूगल अकाउंट पे क्लिक कर लीजिएगा। एंड सिंपल अब यहाँ पे आपको वही वाला अकाउंट लॉगिन करना है। सो मैं फटाक से चेंज कर लेता हूँ, आप देखोगे यहाँ पे मैं चूज़ कर लेता हूँ वही वाला अकाउंट, वही वाला account tax of India two thousand eighteen at the rate Gmail dot com. Simply आप देखोगे ये वाला अकाउंट हमारा लॉगिन हो गया है। अब आपको यहाँ क्या सेटिंग करनी है, ईमेल को सेंड करने के लिए यहाँ पे आप सिक्योरिटी में आओगे और यहाँ पे एक ऑप्शन आपको नीचे मिलेगा, नीचे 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 मिलेगा लेस सिक्योर ऐप का, इसको आप सिंपली क्लिक कर लीजिएगा और यहाँ पे ये लेस सिक्योर ऐप को ऑन कर दीजिएगा। तो मेरे में देखो ऑन है, बट अगर आप में ऑफ होगा इस तरीके से होगा तो इसको आप ऑन कर लीजिएगा। मैं फिर बता रहा हूँ, इसको आप ऑन कर लीजिएगा लेस सिक्योर ऐप का, ठीक है। सो आप ये चीज़ कर लीजिएगा। इसका डायरेक्ट लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप उसको क्लिक करके भी ऑन कर सकते हो। इतना करने के बाद आप सिंपली इसको क्लोज कर दीजिएगा, इसको भी क्लोज कर दीजिएगा। अब आपको ये अकाउंट नहीं चाहिए। अब आपके पास ऑब्वियसली बात वो अकाउंट होना चाहिए जिस पे आप ईमेल भेजोगे। तो मैं बेसिकली इस ईमेल आईडी पे भेजने वाला हूँ, learn code with durgesh at the rate Gmail dot com पे मैं भेजने वाला हूँ। सो I think समझ पा रहे होगे, परफेक्ट है। सो ये आईडी इस पर ईमेल आएगी, आएगी कहाँ से, इस वाली ईमेल आईडी से आएगी, परफेक्ट है, ये काम कर रही है। अब हमें डिपेंडेंसी लगानी है, तो ऑब्वियसली बात मैं बता चुका हूँ कि डिपेंडेंसी आपको कौन सी चाहिए। डिपेंडेंसी आपको गूगल पे जाके भी आप सर्च कर सकते हो, यहाँ पे, यहाँ पे आप सर्च कर सकते हो जावा एक्स मेल मेवन, ठीक है। सो आपको यहाँ पे सिंपली देखोगे जावा एक्स मेवन रिपोजिटरी मिल जाएगी। सिंपली आप क्लिक करके जो वर्जन मर्जी वो वर्जन आप यूज़ कर लीजिएगा, जो वर्जी जो मर्जी वर्जन वो यूज़ कर दीजिएगा, ठीक है। सो मैं यहाँ पे आ, चलता हूँ इस पर एंड सिंपली हम, हम 1.54 जो मर्जी वो यूज़ कर लीजिएगा, ठीक है। सो देखते हैं यही है क्या, यही है क्या, देखते हैं, ठीक है। Group ID Java X dot mail and mail, ये नहीं है भाई, ये डिपेंडेंसी नहीं, मुझे sun com dot sun dot mail वाली डिपेंडेंसी चाहिए, ठीक है। मैंने अभी स्लाइड में आपको दिखाया था, तो शायद ये वाली है, देखते हैं, ठीक है, हाँ यही वाली है। तो 1.6.2 यूज़ कर लीजिएगा लेटेस्ट, एंड लेटेस्ट में Java X dot mail and Java X dot mail A P I, ये भी नहीं है भैया। मुझे ग्रुप आईडी चाहिए com dot sun dot mail चाहिए, com dot sun dot mail, ठीक है, ग्रुप आईडी। सो हम लोग यहाँ पे सर्च कर लेते हैं com dot sun dot mail, ठीक है, देखते हैं, ठीक है। सो जावा मेल की ये वाली एपीआई है शायद, ठीक है, हाँ परफेक्ट है, हाँ देखते हैं। सो आप ये सर्च कर लीजिएगा Java mail API com dot sun dot mail and हाँ ये वाली चाहिए। मैं इसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप यहाँ कॉपी कर लीजिएगा और अपने प्रोजेक्ट में आ जाइए सिंपली और अपने पॉम डॉट एक्सएमएल में इसको चिपका दीजिए डिपेंडेंसीज के अंदर, डिपेंडेंसीज के अंदर, ठीक है, ये step by step आप करिएगा, ठीक है। और उसके बाद अपने प्रोजेक्ट को अपडेट कर दीजिए, राइट क्लिक करिए अपने प्रोजेक्ट पे और यहाँ पे मेवन और यहाँ पे अपडेट होगा कि मैं project update, update project, simply आप इसको ओके कर दीजिएगा। ये थोड़ा सा टाइम लेगा और अपडेट कर देगा। अब अगर आप मेवन डिपेंडेंसीज पे ओपन करते हो तो आपको वो दोनों फाइलें मिल गई, जावा एक्स डॉट मेल मतलब मेल डॉट जार वाली और एक्टिवेशन डॉट जार। तो जो आपको चाहिए थी वो मिल गई। इसका, इसको आप अलग से भी डाउनलोड कर सकते हो गूगल पे जाके सर्च करके, बट मैं रिकमेंड करूंगा आप मेवन प्रोजेक्ट ही यूज़ करो, क्योंकि जब आप, अ, बाद में जब प्रोजेक्ट वगैरह बनाओगे सो आप अल्टीमेटली मेवन ही यूज़ करोगे कहीं ना कहीं, ठीक है। सो ये चीज़ परफेक्ट है। अब इसको बंद करते हैं, हमारी जार फाइल लग चुकी है। अब हम यहाँ पे कोडिंग करना स्टार्ट कर सकते हैं, कोडिंग करना स्टार्ट कर सकते हैं। तो स्टार्ट कर देते हैं कोडिंग करना, वही है सिंपल। सबसे पहले क्या क्या करना है मैं आपको step by step बना बताता हूँ। कुछ इन्फॉर्मेशन ऑब्वियसली बात चाहिए आपके पास, क्या क्या होना चाहिए। देखिए आपके पास एक मैसेज होना चाहिए, ठीक है, स्ट्रिंग मैसेज होना चाहिए। हाँ, मैं बता देता हूँ लिख करके, जिससे कोई भी कंफ्यूजन ना हो। एक मैसेज होना चाहिए कि आपको भेजना है, एंड then उस मैसेज का सब्जेक्ट होना चाहिए, सब्जेक्ट होना चाहिए कि सब्जेक्ट में क्या रखना है, टू होना चाहिए, किसको भेजना है, और फ्रॉम वाली ईमेल आईडी ऑब्वियसली बात होनी चाहिए किसको भेजना है। चार इन्फॉर्मेशन आपके पास होनी ही होनी चाहिए, ठीक है, जिसे भेजना है, ठीक है। तो चार इन्फॉर्मेशन हम बना लेते हैं परफेक्टली। हम लोग आ जाते हैं वापस इक्लिप्स में और मेन में ही चार बना लेते हैं। सबसे पहले एक मैसेज बना लेते हैं, स्ट्रिंग मैसेज, मैसेज एंड यहाँ पे लिख देते हैं अपना मैसेज। मैसेज में कुछ भी लिख देते हैं, hello dear, hello dear, this is message for security check, ठीक है। ये मैसेज मैंने बना दिया, hello dear, this is message for security check. And then हम लोग सब्जेक्ट लेते हैं, string message, sorry subject, and subject में हम लोग देते हैं रिगार्डिंग, या ऐसे लिख देते हैं, अपने वेबसाइट का नाम लिखते हैं, coders area confirmation, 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 ठीक है। सो बेसिकली हम लोगों ने सब्जेक्ट ले लिया, किसको भेजना है वो ले लीजिए आप, स्ट्रिंग टू किसको भेजना है तो उसकी ईमेल आईडी सिंपली मैं यहाँ लिख देता हूँ learn code with Durgesh at the rate Gmail dot com. And कहाँ से भेजना है ये भी आप लिख लीजिए, फ्रॉम, फ्रॉम और फ्रॉम मुझे चाहिए Techsoft India, Techsoft India two thousand eighteen at the rate Gmail dot com. Perfect है। तो वो चारों चीज़ें हमारे पास आ गई हैं, मैसेज सब्जेक्ट टू फ्रॉम। तो हम लोग क्या करेंगे, इसको हटा देते हैं, ठीक है, इसको हटा देते हैं, यहाँ कुछ और मैसेज देते हैं, लिख देते हैं प्रिपेयरिंग या preparing to send message, preparing to send message, एकदम परफेक्ट है। तो ये सब चीज़ एकदम बढ़िया चल रही है। अब हमें क्या करना है, अब हमें यहाँ कोडिंग स्टार्ट करनी है। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ से एक फंक्शन कॉल करूँगा, स्टैटिक फंक्शन कॉल करूँगा, send message, send email, send email, और ये चारों चीज़ें पास कर दूंगा। सबसे पहले message, then subject and then to and then from. अब बेसिकली मुझे एक फंक्शन बनाना है सेंड मैसेज, और ये स्टैटिक फंक्शन बनाना है इस ऐप क्लास के अंदर। तो सिंपली आप यहाँ पे क्लिक करके स्टैटिक फंक्शन बना लीजिए। तो बेसिकली इसका मतलब है कि जब भी आपको ज़रूरत पड़ेगी तो आप send email वाले फंक्शन को कॉल करोगे, ये वाले फंक्शन को कॉल करोगे, ठीक है। सो आप देखोगे ये मेथड ऑटो जनरेटेड हो गया, इसके अंदर मैसेज अपने आप आ गया, सब्जेक्ट आ गया, टू आ गया, फ्रॉम आ गया। तो ये मेथड कोई ज़रूरी नहीं इसी क्लास में रहोगे, बट ये मैं अलग से इसीलिए बना रहा हूँ कि जब हमें ज़रूरत पड़े तो हम इसको रीयूज़ कर पाएँ send email को। तो यहाँ पे basically this method is responsible to send email, ठीक है। और डिटेल मैंने इसको ब्रैकेट में पास कर दी, तो आप फुल स्क्रीन पे भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। अब इसके अंदर बेसिकली आपको चीज़ें बतानी है, कौन कौन सी चीज़ें बतानी है कि भैया क्या क्या आपको एग्जैक्टली चाहिए, क्या क्या चाहिए। तो सबसे पहले मैं स्टार्ट कर देता हूँ। सबसे पहले आपको जीमेल का होस्ट लिखना है, तो मैं कमेंट लगा देता हूँ, कमेंट लगा के लिखता हूँ new Gmail host, variable for Gmail host, variable for Gmail host. और वैसे बात सबको पता है जीमेल का होस्ट क्या होता है, S M T P dot Gmail dot com. तो अगर नहीं पता तो आप यहाँ पे एक वेरिएबल ले लीजिए होस्ट का, अलग से वेरिएबल लीजिए, क्योंकि अगर आप सीख रहे हैं तो, अगर आप परफेक्ट हो, प्रोजेक्ट पे इंप्लीमेंट कर रहे हो तो आप डायरेक्ट इंप्लीमेंट करिए। बट मेरी रिकमेंडेशन है कि आप अगर स्टार्टिंग पहली बार कोडिंग कर रहे हैं तो ऑब्वियसली बात है आप अलग से वेरिएबल यूज़ करिए। तो ऑब्वियसली बात जीमेल का क्या है भैया host, S M T P dot Gmail Gmail dot com. तो बेसिकली हम लोग S M T P protocol, simple mail transfer protocol use कर रहे हैं। तो इसीलिए ये जो होस्ट होता है, मतलब किस सर्वर से बेसिकली हम लोग डेटा भेजेंगे, अपना ईमेल भेजेंगे, S M T P dot Gmail dot com. And then हम अपने सिस्टम की प्रॉपर्टीज़ को फेच करेंगे। तो मैं यहाँ लिख देता हूँ get the system properties, get the system properties, properties, ठीक है। अब सिस्टम की प्रॉपर्टीज़ कैसे निकालेंगे, मैंने अभी बताया था, हाँ एक सिस्टम क्लास है उसके अंदर डॉट गेट प्रॉपर्टीज़ नाम का मेथड है, ये बेसिकली दे देगा determines the current system properties. First if there is a security manager, it check it its check properties access method is called with no argument, they may be result in security exception. Okay, so basically हम लोग ये फंक्शन कॉल करेंगे तो मुझे यहाँ पे मिल जाएगा प्रॉपर्टीज़। तो ये बेसिकली आपके सिस्टम की प्रॉपर्टीज़ को लोड कर देगा। अगर आपको ज़्यादा इन्फॉर्मेशन चाहिए तो एक बार इसको प्रिंट कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ प्रॉपर्टीज़ और मैं अपने इस प्रॉपर्टीज़ वाले वेरिएबल को प्रिंट कर देता हूँ, तो आपको एक बार क्लियर हो जाएगा कि बेसिकली ये क्या क्या इसके अंदर सिस्टम की प्रॉपर्टीज़ लोड हुई हैं, ठीक है। तो की वैल्यू पेयर के फॉर्म में डेटा है, ये चीज़ याद रखिएगा, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, अब सिंपली कुछ और इस प्रॉपर्टीज में कुछ डेटा सेट करेंगे, कुछ इन्फॉर्मेशन सेट करेंगे जो जरूरी है। तो मैं लिख देता हूँ setting important important information information to properties object, ठीक है। तो ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब सबसे पहले मैं सेट करूंगा होस्ट। होस्ट मैंने सिर्फ वेरिएबल बना के रखा है, लेकिन बनाने से तो होगा नहीं, हमें कहीं ना कहीं उसका यूज़ करना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पे होस्ट को सेट करूंगा। कैसे, आप सिंपली प्रॉपर्टीज़ वाला वेरिएबल यूज़ करिए, प्रॉपर्टीज़ प्रॉपर्टीज़ और यहाँ पे डॉट और आपको मिल जाएगा पुट। तो बेसिकली ये मैप की तरह है, तो पुट यूज़ कर लीजिए और की वैल्यू पेयर पास कर दीजिए। तो बेसिकली जो की होगा वो मैं यूज़ करूँगा mail dot S M T P dot host और हो, अपना होस्ट यहाँ पे पास कर दूंगा, दैट्स इट. तो बेसिकली ये हमारा की बन जाएगा। अभी मैंने बताया प्रॉपर्टीज़ में आप की वैल्यू पेयर यूज़ करोगे तो ये बेसिकली की है जो कि एपीआई यूज़ करेगा, होस्ट एपीआई यूज़ करेगा मैं, मैं मैसेज को सेंड करने के लिए। तो बेसिकली ये होस्ट एज अ की, ये mail dot S M T P dot host as a key use करेगा तो आपको वैल्यू मिल जाएगी, मतलब आपको क्या, उसको वैल्यू मिल जाएगी, वो इस की को यूज़ करेगा। परफेक्ट है। इसी हिसाब से अब हम लोग क्या करेंगे, अब हम लोग यहाँ पे दूसरी वाली जो वैल्यू पुट करेंगे वो है बेसिकली पोर्ट। तो भैया एस एम टी पी का पोर्ट हमेशा गूगल का जो है वो है फोर सिक्स फाइव। आप इसको स्ट्रिंग रख दो, स्ट्रिंग ही रखो, ज़्यादा बेटर रहेगा, ठीक है, फोर सिक्स फाइव, ठीक है। और भी पोर्ट कभी-कभी चलता है बट ये परफेक्टली काम करेगा, कोई दिक्कत नहीं। अगर आप, आप गूगल पे जाके सर्च करोगे तो बहुत सारे पोर्ट मिलेंगे आपको। अगर आपके लिए ना वर्क कर रहे तो मैं रिकमेंड करूँगा आप गूगल पे जाके एक बार सर्च करिएगा, ठीक है। सो आपको फाइव करके कुछ भी मिलेगा, लेकिन four five four six five perfectly work करेगा। देन मैं क्या करूँगा, एक और ऐड करूँगा यहाँ पे mail dot S M T P dot S S L dot enable. तो मैं बेसिकली एस एस एल इनेबल करूँगा और बेसिकली मैं यहाँ पे पास करूँगा ट्रू ट्रू ट्रू। तो बेसिकली मैं एस एस एल इनेबल कर रहा हूँ, सिक्योर्ड सॉकेट लेयर होता है बेसिकली, तो मैं इसको इनेबल कर रहा हूँ सिक्योरिटी पर्पस के लिए। एंड फिर मैं यहाँ पे यूज़ करूँगा, मुझे ऑथेंटिकेशन भी इनेबल करना है, तो यहाँ पे मैं S M T P dot auth इसको भी मैंने ट्रू पास कर दिया। तो ये बेसिकली इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज जो मैंने सेट किया है, होस्ट सेट किया है mail dot S M T P dot host, then port, then S S L enable true किया है एंड देन ऑथ को ट्रू किया है। अब बेसिकली मुझे सेशन का ऑब्जेक्ट चाहिए होगा ऑथेंटिकेट करने के बाद। सो, अब पहला स्टेप है बेसिकली हमारा, अभी तक तो हम लोगों ने इन्फॉर्मेशन को बस सेट किया है, अब हमारा पहला स्टेप आया मेल को सेंड करने वाला, ठीक है, to get the session object. तो ये स्टेप वन था to get the session object, ठीक है। कैसे निकलेंगे, निकालेंगे सेशन का ऑब्जेक्ट? सेशन का ऑब्जेक्ट आप डायरेक्ट नहीं निकाल पाओगे। सेशन के पास एक फैक्ट्री मेथड है जो ऑब्जेक्ट प्रोवाइड करेगा। आप सेशन फैक्ट्री, ऑब्वियसली बात स्टैटिक मेथड होगा, तो आप सेशन यूज करो डॉट गेट इंस्टेंस। तो आप देखोगे गेट इंस्टेंस, अब इसमें दो चीज़ पास करनी है आपको, अपनी प्रॉपर्टीज पास कर देनी, तो मेरे पास प्रॉपर्टीज का ऑब्जेक्ट मैं पास कर दूंगा, और दूसरा ऑथेंटिकेटर पास करना है जो ऑथेंटिकेट करे, ठीक है, कि हमारा जो यूजर नेम पासवर्ड है वो सही है, तो हम इसके लिए यही यूज़ करेंगे। और यहाँ पे हम प्रॉपर्टीज पास कर देंगे एंड देन यहाँ पे हमें ऑथेंटिकेटर चाहिए, तो अब ऑथेंटिकेटर में हम वही पासवर्ड ऑथेंटिकेटर यूज़ करेंगे, ठीक है। क्या यूज़ करेंगे? पासवर्ड ऑथेंटिकेटर रिटर्न करेंगे। आप देखो यहाँ से हम बेसिकली ये जो ऑथेंटिकेटर पास करना है उसका बेसिकली यहाँ पे ऑब्जेक्ट चाहिए, तो बेसिकली हमें एनोनिमस क्लास का ऑब्जेक्ट बनाना है। देखो आप सिंपली एनोनिमस क्लास आपको पता है तो पता होगा, तो आप यहाँ लिखिए न्यू ऑथेंटिकेटर, न्यू ऑथेंटिकेटर, ठीक है। सिंपली देखिए न्यू ऑथेंटिकेटर आ गया एंड then आपको यहाँ पे मेथड ओवरराइट करना है। इसके अंदर मेथड ओवरराइट करना है, कौन सा मेथड ओवरराइट करना है बस आप देखते जाओ। तो आप सिंपली आप चले जाए सोर्स में अगर आपको नहीं याद है, और यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाएगा ओवरराइड एंड इंप्लीमेंट मेथड्स, और यहाँ पे ऑथेंटिकेटर, ठीक है, ये वाला मेथड है गेट पासवर्ड ऑथेंटिकेटर, इसको सेलेक्ट कर लो एंड ओके कर दो, दैट्स इट। ये वाला मेथड ओवरराइड हो जाएगा और बेसिकली यहीं से आपको रिटर्न करना है, आपको रिटर्न करना है पासवर्ड ऑथेंटिकेटर। तो आप लिखो न्यू पासवर्ड ऑथेंटिकेटर। ये पासवर्ड ऑथेंटिकेटर बेसिकली मैंने बताया था ये रिपोजिटरी है जिसके अंदर दो चीज़ें होंगी, यूज़र नेम एंड हमारा पासवर्ड, ठीक है, यूज़र नेम एंड हमारा पासवर्ड। तो यूज़र नेम तो हमारा बेसिकली टेक्सॉफ्ट इंडिया है जिससे मैं भेजने वाला हूँ two thousand eighteen at the rate Gmail dot com, और पासवर्ड क्या है मैं अभी थोड़ी देर में डाल दूंगा, ठीक है। आप समझो अपना पासवर्ड यहाँ पे डालना है, ये बेसिकली आपको डिस्क्लोज नहीं करना है, ठीक है। सो हमारा ये क्या करेगा, ये बेसिकली हमें सेशन का ऑब्जेक्ट रिटर्न कर देगा, तो हम इस ऑब्जेक्ट को सेशन में रख देंगे। तो ये चीज़ याद रखिएगा, इस सेशन का ऑब्जेक्ट तभी मिलेगा जब आप ये ऑथेंटिकेटर, पासवर्ड ऑथेंटिकेटर के पास सही यूज़र नेम और पासवर्ड हो। अगर यहाँ पे ऑथेंटिकेशन के लिए गलत यूज़र नेम पासवर्ड आप यूज़ कर लोगे देन ये सेशन का ऑब्जेक्ट नहीं मिलेगा, यहाँ पे एक्सेप्शन आ जाएगी। ये चीज़ याद रखिए। जब एक्सेप्शन आ गई, सॉरी एक्सेप्शन नहीं, जब आपको सेशन का ऑब्जेक्ट मिल गया देन आपको दूसरा स्टेप परफॉर्म करना है। So make sure go for second step. क्या भैया आपको क्या करना है, कंपोज द मैसेज। आपको अपना मैसेज बनाना है, कंपोज द मैसेज। अब मैसेज में आप सिंपल टेक्स्ट रख सकते हो, आप इसमें अटैचमेंट रख सकते हो, या आप इसमें मल्टीमीडिया कुछ रख सकते हो, वो बात वही है, ठीक है। मल्टीमीडिया जैसे फोटो, ऑडियो, वीडियो कुछ भी रख सकते हो, डिपेंड करेगा आप पे, ठीक है। सो मल्टीमीडिया यूज़ कर सकते हो। अब और वैसी बात मैंने बताया था कि भैया आप कैसे सेट करोगे, कैसे कंपोज करोगे मैसेज। मैसेज को कंपोज करने के लिए क्लास मैंने बताई थी माइम मैसेज, माइम मैसेज। लेकिन उससे पहले हम लोग डीबग कर लेते हैं, सेशन डॉट सेट डीबग। कोई गलती वलती हो तो हम डीबग ट्रू कर दें जिससे कि हमें डीबगिंग वाली फैसिलिटी मैसेज मिल जाए, ठीक है। तो मैंने डीबग ट्रू कर दिया है सेशन पे, ठीक है। अब यहाँ पे माइम मैसेज में बनाऊंगा तो मैं लिखूंगा न्यू माइम मैसेज। तो ये बेसिकली जो क्लास है वो सब क्लास है आपके मैसेज का, और मुझे यहाँ पे पास करना है सेशन, तो मैं यहाँ पे सेशन पास कर दूंगा, ये मुझे दे देगा ऑब्जेक्ट, ठीक है। देखो माइम मैसेज का तो मैं यम यूज़ कर रहा हूँ, ज़्यादा बड़ा नाम मैं नहीं यूज़ करूँगा, बट आप अगर प्रोजेक्ट में कर रहे हो तो आप यहाँ पे वेरिएबल जो लोगे वो मीनिंगफुल नेम लोगे। अब इसको देख भी सकते हो आप यहाँ पे जाके, कंट्रोल क्लिक मैंने किया है, कंट्रोल बटन दबाई, क्लिक कर दिया, तो आप यहाँ पे देख सकते हो भैया कि ये जो माइम मैसेज है वो बेसिकली क्या है, ये रिप्रेजेंट करता है MIME style email message, it implements तमाम चीज़ें फलाना ठिकाना यहाँ पे लिखा है। और देखोगे ये एक्सटेंड कर रहा है मैसेज को, ऑब्वियसली बात है ये चाइल्ड क्लास है मैसेज की, तो और ये इम्प्लीमेंट कर रहा है माइम पार्ट को, तो ये मैसेज को एक्सटेंड कर रहा है, तो ऑब्वियसली बात है ये मैसेज बेसिकली रिप्रेजेंट करता है हमारे मैसेज को, बट क्योंकि हम लोग इसको यूज़ नहीं कर सकते, ये एब्स्ट्रैक्ट क्लास है, तो हम लोग इसीलिए इसके चाइल्ड क्लास को यूज़ कर रहे हैं माई मैसेज को। ये सब चीज़ आपको कोर जावा पता होगी तो पता है। अब इसके अंदर बेसिकली हमें सेट करना है, क्या सेट करना है, एक एक चीज़। सबसे पहले मैं सेट करूंगा आप कहाँ से मैसेज को भेजोगे, तो बेसिकली मैं फ्रॉम सेट करूंगा, फ्रॉम ईमेल आईडी, कौन भेज रहा है मैसेज, तो मैं एम डॉट सेट फ्रॉम और एम डॉट सेट फ्रॉम और अपना एड्रेस पास कर दूंगा। एड्रेस में बेसिकली आप डायरेक्ट फ्रॉम वाला वेरिएबल पास कर दिए। अब ये फ्रॉम क्या है, ये फ्रॉम बेसिकली कहाँ से आया, देखिए ये फ्रॉम आया है हमारा हमारा ये देखिए फ्रॉम, और ये फ्रॉम में आपने क्या पास किया, देखिए फ्रॉम मतलब टेक्स्ट ऑफ इंडिया 2018 पास किया, परफेक्ट है। अब यहाँ पे कुछ एक्सेप्शंस आएगी तो आप क्या करिए, ट्राई कैच के अंदर रखिए, ठीक है, ट्राई कैच के अंदर रखिए। सो ट्राई यहाँ लगा दीजिए एंड then आप कैच इंप्लीमेंट कर दीजिए, परफेक्ट है। और कोई दिक्कत है तो एक्सेप्शन को E dot print stack trace को जरूर प्रिंट करिए, जिससे आपको प्रॉपर मैसेज मिले, एक्सेप्शन क्या आ रही है ट्रेस पूरा मिल जाए, ठीक है। तो आपने फ्रॉम सेट कर दिया। देन हम क्या सेट करेंगे, रेसिपिएंट। रेसिपिएंट मतलब किसको भेजना है। अब यहाँ बहुत सारे हो सकते हैं, तो मैं यहाँ पे लिख दूंगा एडिंग रेसिपिएंट, रेसिपिएंट, ठीक है, adding, adding recipient to message. ये मैसेज जाएगा किसको, एम डॉट एड रेसिपिएंट। आप देखोगे यहाँ पे देखो, आप रेसिपिएंट टाइप पहले पास करो, किस टाइप का रेसिपिएंट है, और साथ ही साथ में एड्रेस पास कर सकते हो या फिर आप एड्रेस की एरे पास कर सकते हो, मतलब एक से ज़्यादा एड्रेस भी पास कर सकते हो। तो ये बहुत बढ़िया चीज़ है, ठीक है। तो हम लोग यहाँ टाइप पास करेंगे। टाइप में आप मैसेज के अंदर आपको कॉन्स्टेंट्स मिलेंगे, कांस्टेंट मिलेंगे, टाइप में हम टू यूज़ करेंगे। तो आप याद रखिएगा यहाँ पे आप मैसेज डॉट रेसिपिएंट टाइप में टू पास करिएगा, किस टाइप का है, मतलब टू मतलब भेजने वाला रेसिपिएंट है, और यहाँ पे एड्रेस पास करिएगा, तो एड्रेस में आप इंटरनेट एड्रेस यूज़ करिएगा, अभी हम लोगों ने सीखा था इंटरनेट एड्रेस, ठीक है। और आप यहाँ पे अपना एड्रेस पास कर दो टू। अब अगर कई सारे एड्रेसेस होते, कई सारे ईमेल को भेजना होता, तो हम बेसिकली क्या पास करते, तब उस केस में हम लोग यहाँ पे एरे पास कर सकते, एरे पास कर सकते थे। किसकी एरे, इंटरनेट एड्रेसेस, मतलब हम एक एरे बनाते हैं जिसके अंदर बहुत सारे इंटरनेट एड्रेसेस के ऑब्जेक्ट स्टोर होते। ये चीज़ हो गया। नेक्स्ट अब हम लोग क्या सेट करते हैं प्रॉपर, अब हम लोग सब्जेक्ट सेट करते हैं। तो मैं लिख देता हूँ adding subject to message, adding subject to message, perfect है। तो m dot set subject, set subject और अपना सब्जेक्ट यहाँ पे सिंपली पास कर दीजिए। एंड देन आप अपना मैसेज सेट करिए। थोड़ा सा मैं इसको ऊपर कर देता हूँ, लिख देता हूँ एडिंग मैसेज टेक्स्ट टू, हाँ adding text to, text to message. तो बेसिकली हम भी नॉर्मल टेक्स्ट भेज रहे हैं, तो हम यहाँ पे क्या कर देंगे, simply m dot set text, ठीक है। सेट में आप बहुत सारी देखो, सेट कंटेंट आप मल्टी पार्ट यूज़ कर सकते हो, ठीक है, ऐसा करके बहुत सारे आप भेज सकते हो, ठीक है। हम यहाँ पे सेट टेक्स्ट यूज़ करेंगे अभी तो फिलहाल, एंड यहाँ पे हम अपना मैसेज पास कर देंगे, जो मैसेज मैं यहाँ पे रखा था वेरिएबल। एंड then आप सिंपली ये सब होने के बाद अब आपका जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो रख दिया आपने, किसको भेज का, कौन भेज रहा है, किसको भेजना है, सब्जेक्ट क्या है एंड मैसेज क्या है। देन आप सेंड कर सकते हो मैसेज। सेंड करने के लिए आपका थर्ड स्टेप अप्लाई होगा, स्टेप थ्री, स्टेप थ्री, ठीक है, send send the message using transport class, ठीक है। तो आप simply transport dot send use करो, ट्रांसपोर्ट डॉट सेंड यूज करो और अपना मैसेज सिंपली यहाँ पास कर दो एम, दैट्स इट. ये मैसेज को सेंड कर देगा और अब आप यहाँ पे प्रॉपर मैसेज दे सकते हो कि send successfully, send success, perfect है। सो आपका काम हो जाएगा सक्सेस। अदरवाइज अगर कोई एरर आएगी तो एक्सेप्शन चलेगी। तो यही तीन स्टेप हैं और यही सारा एकदम सिंपल सा स्टेप है। सबसे पहले आप यूज जो इन्फॉर्मेशन है वो प्रॉपर्टीज में स्टोर करिए। सबसे पहले देखिए, सबसे पहले आप होस्ट का एक वेरिएबल बना लीजिए अगर आप बिगिनर हो तो, अदरवाइज इसको हम डायरेक्ट पास कर सकते थे यहाँ पे, ठीक है। सो अगर आप वेरिएबल बना लो समझने के लिए, देन प्रॉपर्टीज लोड कर लो सिस्टम से, एंड देन आप जो इन्फॉर्मेशन है उसको पुट कर दो, एंड देन ऑथेंटिकेट करके सेशन को निकाल लो, एंड देन आप डीबग ट्रू कर दो जिससे कोई डीबगिंग ट्रू हो जाए, मतलब आपको इन्फॉर्मेशन वगैरह कंसोल पे मिल जाए। एंड देन आपको मैसेज बनाना है, मैसेज में आप रिक्वायर्ड इन्फॉर्मेशन को सेट कर दीजिए, एंड देन लास्ट स्टेप आप सेंड कर दीजिए इस वाले ट्रांसपोर्ट डॉट सेंड की से। अगर मैं मैसेज सेंड करता हूँ तो आप देखोगे यहाँ पे मैसेज कुछ ज़्यादा हुआ मिलेगा आपको। मैं रिफ्रेश कर, मैं रन एज कर दिया हूँ और आप परफेक्टली अगर सब कुछ सही है सो आप देखोगे देखोगे यहाँ पे कुछ दिक्कत हो गई। ऑब्वियसली बात है मैंने क्या किया, पासवर्ड गलत किया है, तो आप देखोगे ऑथेंटिकेशन फेल्ड एक्सेप्शन, मतलब हमारा ऑथेंटिकेशन फेल हो गया। और आप देखोगे यहाँ बैड क्रेडेंशियल्स, तो हमारा बैड क्रेडेंशियल है। अब मैं क्या करूँगा, फटाफट अपना पासवर्ड चेंज कर दूंगा और आप लोग को दिखाऊंगा नहीं, ठीक है। दिखा दूंगा तो आप लोग लॉगिन कर लोगे ना। सो हम लोग क्या करेंगे सिंपली, ठीक है, हम लोग यहाँ सिंपली, और मैं क्या करूँगा फिर से अपने प्रोग्राम को रन करूँगा एंड सिंपली आप देखोगे ऑथेंटिकेशन फेल पिछली बार आया था, इस बार देखते हैं भाई, इस बार देखोगे तो आपका मैसेज सेंड सक्सेस हो गया। अब हम लोग ईमेल आईडी चेक करते हैं, कौन सी ईमेल आईडी हमको बेसिकली चेक करनी है, टू, टू मतलब learn code with Durgesh dot com check करना है। तो हम लोग वापस आ जाते हैं और यहाँ पे हम लोग का देखो इनबॉक्स ओपन है और आप देखोगे अपने आप से मैसेज आ गया और ये अभी आया है, देखो अभी आया है, ठीक है। और आप देखो इसको ओपन करो तो देखो इसका सब्जेक्ट है कोडर्स एरिया कंफर्मेशन, और यहाँ पे देखो क्या लिखा, hello dear this is message for security check. और यहाँ पे देखोगे मैसेज कहाँ से आया है, कहाँ पे आया है, ठीक है, किसने भेजा है, ठीक है, ये सब चीज़ें आपको यहाँ पे एस एस एल वगैरह सब कुछ इंक्लूडेड है, फ्रॉम इस वाले ईमेल आईडी से आया। सो आई थिंक आप समझ गए होंगे। इस तरीके से हम लोग क्या नॉर्मल टेक्स्ट सेंड कर सकते हैं।
अब इसी में कुछ चेंजेस करके हम लोग क्या कर पाएंगे, हम लोग यहाँ पे अटैचमेंट सीख सेंड कर पाएंगे। तो अटैचमेंट का ही मैं इसी वीडियो इसी में रख रहा हूँ, जिससे कि कोई दिक्कत ना हो, एक ही वीडियो में आप सब कुछ सीख लें, बहुत ही सिंपल है। सो चलिए अब स्टार्ट करते हैं, देखते हैं एक नया मेथड कैसे बनाएंगे जो अटैचमेंट को भी सेंड कर रहा हो, क्योंकि यहाँ पे सिंपली इस मेथड को मैं नहीं यूज़ करूँगा, ठीक है। इस मेथड को मैं सिंपली नहीं यूज़ करूँगा, ये हमारा सिर्फ नॉर्मल टेक्स्ट मैसेज भेजने के लिए मेथड है। तो इस मेथड को हम लोग मिनिमाइज करेंगे। एक मेथड और मैं बनाऊँगा जो अटैचमेंट को सेंड कर रहा हूँ। तो गाइज अब हम लोग अटैचमेंट सेट करने वाले हैं और बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है अटैचमेंट सेट करना। तो हम लोग क्या करते हैं, सिंपल ये जो मेथड हम लोगों ने बनाया था वो मेथड इंपॉर्टेंट है और इसी मेथड की मोस्टली चीज़ें आप यूज़ करोगे नेक्स्ट वाले मेथड में अटैचमेंट जब हम लोग सेंड करेंगे। तो हम लोग क्या करते हैं, यहाँ से इस मेथड को अब हम लोग कमेंट कर देते हैं क्योंकि इसको नहीं कॉल करना है। और वैसे बात इसको कॉल करेंगे तो हमारा नॉर्मल सा मैसेज चला जाएगा, ठीक है। अब हमें अटैचमेंट सेट करना है तो मैं यहाँ पे एक मेथड कॉल करूँगा सेंड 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 और मैं यहाँ पे अटैच सेंड अटैच बस कॉल करूँगा और चाहिए वही चार चीज़ें पास कर दूंगा। फाइल मैं वहीं से लोड करा लूँगा, subject to subject to and from, अपने हिसाब से इसको आप बदल दीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं। और ये मेथड मैं सिंपली इसको राइट क्लिक करता हूँ, क्लिक करके एंड क्रिएट कर लेता हूँ। सो आप देखोगे मेथड बन गया। ये बेसिकली सेंड करेगा अटैचमेंट। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ this is responsible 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 to send the message with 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 attachment attachment, ठीक है। सो बेसिकली हमें कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें मिल रही है। अब आप क्या करो, सब चीज़ का कॉपी कर लो। अगर आपने समझा नहीं है तो नेक्स्ट इससे थोड़े से पहले वीडियो में आप समझिए कि ये एक चीज़ मैंने कैसे की थी। और मैं क्या करूँगा, मैं इसी का सब कुछ कॉपी करूँगा क्योंकि अब मैं ये दोबारा नहीं समझाऊंगा, इसी का सब चीज़ कॉपी करूँगा, बस इसमें क्या मॉडिफिकेशन मुझे करना है मैं बस बता रहा हूँ, ठीक है। सो ये चीज़ हमारा बेसिकली नीचे वाले को मैं यहाँ पे मिनिमाइज़ कर दे रहा हूँ। और यहाँ पे आप देखो, सबसे पहले होस्ट मैंने निकाल लिया, देन प्रॉपर्टीज़ निकाली सिस्टम की, एंड then मैंने इन्फॉर्मेशन पुट कर दिया, जीमेल सर्वर की इन्फॉर्मेशन पुट कर दिया, देन हमने ऑथेंटिकेट कर लिया। अब जब मैसेज बना रहे हो उस केस में आप देखोगे मैसेज बनाते समय आपने सेट फ्रॉम किया, सेट अब रेसिपिएंट किया, सब्जेक्ट किया। अब आप नॉर्मल टेक्स्ट मत सेट करिए क्योंकि यहाँ पे अब आपको अटैचमेंट भी करना है सेट, ठीक है। क्या करना है, अटैचमेंट भी सेट करना है। तो यहाँ पे अब बारी आ गई, अटैचमेंट आप सेट करिए, अटैचमेंट सेट करिए। तो ऑब्वियसली बात आपके पास कोई फाइल होगी, मैसेज तो है ही है, टेक्स्ट भी भेजना है, अटैचमेंट भी भेजना है, तो आपके पास कोई फाइल होगी उसका पाथ ले आइए आप पहले, ठीक है। यहाँ पे आप फाइल पाथ ले आइए, फाइल पाथ। तो हम लोग चलते हैं डेस्कटॉप वगैरह पे, कहीं हमारे पास अगर कोई चीज़ हो तो हम लोग ले आते हैं, ठीक है। डेस्कटॉप पे हमारे पास यहाँ देखो ये फोटो है, लोगो है हमारा, यही लोगो हम लोग क्या करते हैं, भेजते हैं। तो इसका पाथ कैसे लेंगे, आप सिंपली क्या करिए, चलिए यहाँ पे सी ड्राइव में एंड यूजर्स पे चलिए, यूजर्स यूजर्स एंड then अपना यूजर सेलेक्ट करिएगा एंड then आप डेस्कटॉप सेलेक्ट करिएगा, यहाँ से आपको पूरा पाथ मिलेगा। एंड ये वाली फाइल है, तो आप सिंपली क्या करिएगा, इस पर क्लिक करिएगा अपने बार पे, देखिए मैं बार पे क्लिक किया हूँ एंड then slash मारूंगा एंड then मुझे चाहिए यहाँ पे सी सी ए अंडरस्कोर लोगो, ये चीज़ चाहिए और इसका कॉपी कर लूँगा पाथ। इस पाथ को मैं सिंपली यहाँ पे पेस्ट कर दूंगा एक वेरिएबल बना के, ठीक है। तो बेसिकली हम स्ट्रिंग पाथ और इसी फाइल को हमें अटैचमेंट में भेजना है, तो आप सिंपली यहाँ पे पेस्ट कर दीजिए। ये वाली बेसिकली फाइल है, ठीक है, ये पाथ है। अब इस पाथ पे आप पीडीएफ रख दोगे तो पीडीएफ सेंड हो जाएगी, ये चीज़ याद रखिएगा। तो हमारी हमारे अटैचमेंट में क्या जाएगा, फोटो जाएगी, C A underscore logo dot P N G, ये चीज़ याद रखिएगा, ठीक है। तो ये बेसिकली हमारा ओरिजिनल पाथ है, एब्सोल्यूट पाथ है, सी से स्टार्ट हो रहा है। हम अपने में चला रहे हो तो आप अपना पाथ दीजिएगा, ये चीज़ याद रखिए। अपने कंप्यूटर में जब आप कोड कर रहे हो तो ये आप अपना पाथ दीजिएगा, गलत मत करिएगा। अब यहाँ पे मैं बनाऊंगा multi part, multi mime multi part का एक ऑब्जेक्ट बनाऊंगा न्यू, और यहाँ बनाऊंगा mime multi part, mime multi part. अब देखो, अब ये माइम मल्टी पार्ट मैं क्यों बना रहा हूँ, ध्यान से देखिएगा। माइम मल्टी पार्ट मैंने इसीलिए बनाया क्योंकि इस मल्टी पार्ट में मैं दो चीज़ें रख सकता हूँ। देन मैं क्या कर सकता हूँ, इस multi part mime multi part को मैं मैसेज में स्टोर कर सकता हूँ। देखिए इसके अंदर मैं दो चीज़ रख सकता हूँ, ठीक है, अपना अटैचमेंट में अपना दोनों चीज़ रख सकता हूँ, टेक्स्ट और अटैचमेंट, ये वाली फाइल दोनों रख सकता हूँ। एंड देन मैं लास्ट में क्या करूँगा, m dot set and m dot set में मैं कंटेंट में मैं क्या करूँगा, अपना माइम मल्टी पार्ट पास कर दूंगा। तो बेसिकली इसके अंदर वो दोनों चीज़ें होंगी। क्या चीज़ें होंगी, दोनों चीज़ें में एक अपना टेक्स्ट होगा एंड साथ ही साथ में हमारा फाइल होगी। अब इसके अंदर फाइल और टेक्स्ट डायरेक्ट नहीं सेट करोगे, इसके अंदर फाइल और टेक्स्ट को सेट करने के लिए आपको यहाँ पे mime mime body part use करना पड़ेगा। एक के लिए, एक टेक्स्ट के लिए माइम बॉडी पार्ट बना लो, mime body part, mime body part, ये तो बेसिकली टेक्स्ट के लिए सपोज बन गया, ठीक है, ये पे ये टेक्स्ट के लिए बन गया, टेक्स्ट माइम रख देता हूँ। एंड एक मैं बनाऊंगा न्यू माइम बॉडी पार्ट, ये बेसिकली हमारा फाइल के लिए बन गया, तो हम लोग इसको फाइल माइम बोल देंगे। अब इन दोनों में हम लोग अपनी फाइल को ऐड करेंगे। कैसे ऐड करेंगे ध्यान से देखिएगा, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले हम लोग ध्यान से देखिए क्या करेंगे, इसमें हमें टेक्स्ट ऐड करना है, इसमें हमें फाइल ऐड करनी है, तो हम लोग आ जाते हैं ऐड कर लेते हैं। एंड देन हमें क्या करना होगा, हमें इसको उठा के इसमें रखना होगा एंड इसको उठा के इसमें इसमें रखना होगा। सो बस देखते जाइए। अब लोग इसमें हम लोग टेक्स्ट माइम में हम लोग उठा के रख देते हैं अपना टेक्स्ट। तो आप यहाँ पे सिंपली ट्राई कैच के अंदर यूज़ करिए, ट्राई कैच के अंदर कोई दिक्कत हो तो एक्सेप्शन आ जाए सेट करने में, तो हम लोग यहाँ भी एक प्रिंट स्ट्रक्चर्स लगा देंगे, कोई दिक्कत नहीं। अब हम लोग क्या करेंगे, सिंपल देखिए, अब हम लोग अपने टेक्स्ट माइम में, अपने टेक्स्ट माइम में डॉट सेट टेक्स्ट रख देंगे एंड टेक्स्ट में अपना मैसेज रख देंगे। तो बेसिकली इस वाले में टेक्स्ट माइम में हमारा टेक्स्ट आ गया। अब इसमें हमें फाइल रखनी है, तो बेसिकली सबसे पहले हम फाइल बनाते हैं, फाइल क्योंकि पाथ है हमारे पास बट फाइल नहीं है, तो हम यहाँ पे new file and new file में अपना पाथ दे देंगे, दैट्स इट, ठीक फाइल बन गई। एंड देन हम अपने फाइल माइम में, माइम में डॉट सेट, सेट में मैं क्या करूँगा, सेट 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 नहीं करना, ऐड।
ऐड ऐड बॉडी पार्ट, देखिए है कहीं फाइल माइम में, फाइल माइम में, फाइल माइम में अटैचमेंट, ओके अटैच फाइल है basically, attach file, attach file और अपनी फाइल सिंपली पास कर दूंगा, दैट्स इट। तो आप देखोगे यहाँ पे टेक्स्ट सेट हो गया इसमें एंड फाइल में बेसिकली क्या सेट हो गया, हमारा फाइल अटैचमेंट ऐड हो गई। तो अब इन दोनों में, इसमें हमारा अटैचमेंट है, इसमें हमारा टेक्स्ट है। अब इन दोनों को उठा के हमें माइम मल्टी पार्ट में रखना है। तो आप सिंपली यहाँ पे आओगे, रखोगे कैसे, देखो रखोगे कैसे, रखोगे कैसे, ये शायद एक्स्ट्रा ब्रैकेट लग गया है, हाँ एक्स्ट्रा ब्रैकेट लग गया था, ठीक है। तो रखोगे कैसे, आप यूज़ करो mime multi part, mime multi part dot add body part, add body part, और इसमें आप अपना टेक्स्ट रख दो। तो बेसिकली टेक्स्ट माइम मैंने रख दिया। एंड एक और फाइल कैसे रखोगे, और फाइल रखने के लिए सिंपली आप फिर से माइम मल्टी पार्ट यूज़ करो, mime multi part dot add body part, और आप फिर से अपना अटैचमेंट मतलब आप फाइल माइम रख दो, फाइल माइम रख दो, दैट्स इट। अब सिंपली हुआ क्या है, इसके अंदर आपका टेक्स्ट रखा हुआ है और इसके अंदर अपनी फाइल रखी हुई जो कि आपने यहाँ पे रखी है। इन दोनों को उठा के आपने माइम मल्टी पार्ट इसमें रख दिया और इसको उठा के सिंपली आपने देखो मैसेज में रख दिया एंड देन आपने मैसेज को क्या कर दिया, सेंड कर दिया। तीसरा स्टेप, इस हिसाब से आपका टेक्स्ट चला जाएगा। तो याद रखिएगा यहाँ से स्टेप्स थोड़े से अलग है, क्योंकि अटैचमेंट को कंटेन करने के लिए माइम बॉडी पार्ट यूज़ करना पड़ेगा और टेक्स्ट को अलग से कंटेन करने माइम बॉडी पार्ट यूज़ करना पड़ेगा। एंड देन इस माइम बॉडी पार्ट को हम उठा के माइम मल्टी पार्ट में रख देंगे and then mime multi part को उठा के हम लोग सिंपली अपने मैसेज में रख देंगे। तो हल्का सा चेंजेस है क्या करने के लिए, अटैचमेंट को सेंड करने के लिए। अब मैं क्या करता हूँ, इस प्रोग्राम को फिर से रन करता हूँ एंड देन हम लोग देखते हैं कि क्या हमारा प्रोग्राम परफेक्टली चल रहा है कि नहीं चल रहा है। सो हम लोग सिंपली राइट क्लिक करके एंड सिंपली हम लोग run run as Java application पे क्लिक करता हूँ तो मैसेज वही जाएगा, बट uh, हम लोग का एरर कहीं पे बता रहा है भाई, एरर कौन सा बता रहा है, एरर क्या कह रहा है ये, एरर क्या कह रहा है, ये क्या कह रहा है, तो शायद कहीं मिस्टेक हो गई कुछ, क्या देखते हैं देखते हैं, ठीक है परफेक्ट है, ओके ओके, ये वाला कैच ब्लॉक है एंड देन एक और कैच ब्लॉक था, एक अंदर भी कैच ब्लॉक है, ये वाला एक कैच ब्लॉक है। हो, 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 हो। ये मैसेज कहाँ पे क्लोज हो गया भाई, ये मैसेज तो यहीं पे कहीं क्लोज हो गया, ये मैसेज तो हमारा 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 कहाँ पे क्लोज हुआ भाई, तो कहीं एक ब्रैकेट मिस्टेक हो गई है। देखते हैं देखते हैं देखते हैं देखते हैं देखते हैं, एक ये ट्राई लगा हुआ है एंड इसका कैच कहाँ गया भाई लोग, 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 एक ट्राई कैच यहाँ पे है, ये तो परफेक्ट ट्राई कैच लगा हुआ है। तो ये चीज़ याद रखिएगा, एक बार अगर गलती होती है तो फिर काफ़ी लंबी गलती हो जाती है। एंड ये जो ट्राई लगा हुआ है ये बेसिकली लगा हुआ था यहाँ पे, ये बेसिकली लगा हुआ था यहाँ पे, शायद ये कैच लग रहा है गायब ही हो गया। तो आप इसको क्या कर दो, कैच ठीक है, आप परफेक्ट है। तो ये क्या कह रहा है, ठीक है, कह रहा है, ये कह रहा है इसको अंदर ही रख दो, इस वाले ट्राई, इस वाले इसके अंदर रख दो, ठीक है, एंड और इसको भी आप अंदर रख दो, इस सबको आप अंदर रख दो। तो ये चीज़ याद रखिएगा, हल्का सा मेरे से कुछ मिस्टेक हो गई थी, अब I don't know why क्या मिस्टेक हुई, बट फिलहाल तो सब कुछ सही। दो ट्राई कैच लग गए थे, एक नेस्टेड ट्राई कैच था, ठीक है, परफेक्टली। बाकी सब चीज़ वही है। अब राइट क्लिक करके हम लोग रन करते हैं। सो, हम लोग क्या करेंगे सिंपली और देखोगे, सो, आप देखोगे ट्राई ट्राई हो रहा है, लॉगिन हो रहा है, एंड ये देखोगे कुछ दिक्कत हुई है क्या, नहीं है, सेंड सक्सेस। एंड अब हम लोग आते हैं और अपने ईमेल को चेक करते हैं। सो, हमारा ईमेल बंद हो गया था क्या, तो हम लोग यहाँ आ जाते हैं और जीमेल को ट्राई करते हैं। एंड जीमेल में सिंपली हम लोग अपने वाला मैस इनबॉक्स में अपना, ठीक है, सो, हम लोग अपनी जिस पे भेजा था learn code with durgesh at the rate Gmail dot com, तो आप देखोगे यहाँ पे मैसेज आ गया और मैसेज में सिंपली आप देखोगे यहाँ पे फाइल भी आ गई। और फाइल पे अगर मैं क्लिक करता हूँ सो आप देखोगे यहाँ पे, हाँ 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 इसको देखोगे तो टेक्स्ट तो आया है, साथ ही साथ में आप देखो यहाँ पे फाइल भी डाउनलोड हो गई और फाइल डाउनलोड हो गई तो आपकी लोगो भी आ गई। आप देखोगे यहाँ अटैचमेंट भी आ गया। इस तरीके से आप अटैचमेंट को सेंड करोगे, काफ़ी आसान तरीका मैंने आपको बताया। यहाँ से इंपॉर्टेंट है, बस यहाँ से चेंज हुई है, जहाँ से आपने पाथ लिया है वहाँ से थोड़ा सा चेंज हुआ। और इसके बाद मैं एक बार और समझा देता हूँ अगर आपको नहीं समझ में आया। Basically mime multi part, mime multi part किस लिए है, आपके दोनों चीज़ को रखने के लिए, आपके टेक्स्ट को भी और आपके अटैचमेंट को भी रखने के लिए। बट इसको माइम मल्टी पार्ट डायरेक्ट नहीं रखता है, माइम मल्टी पार्ट रखता है माइम बॉडी पार्ट। तो अब ऐसी बात हम लोग ने माइम बॉडी पार्ट बना लिया, माइम बॉडी पार्ट दो बना लिए, एक टेक्स्ट के लिए माइम और एक फाइल के लिए माइम। अब इसमें हमने टेक्स्ट रख दिया और फिर फाइल मैंने दोनों रख दिया, इसमें फाइल में फाइल रख दिया, टेक्स्ट में टेक्स्ट रख दिया। अब इसको दोनों को उठा के हम लोगों ने इसमें रख दिया एंड लास्ट हम लोगों ने माइम मल्टी पार्ट को मैसेज में सेट कर दिया as a content and then simply send कर दिया, दैट्स इट. अब अपने हिसाब से इस अटैचमेंट को आप चेंज कर लीजिए, आप टू चेंज कर लीजिए, फ्रॉम चेंज कर लीजिए, सबको चेंज कर लीजिए। सो आई थिंक इस वीडियो में काफ़ी चीज़ें मैंने आपको समझा दी। बहुत लोगों को प्रॉब्लम रहती थी कि सर आप इस फ्रॉम द स्क्रैच बताइए कैसे सेट कर, कैसे ईमेल को सेंड कर सकते हैं, टेक्स्ट कैसे सेंड कर सकते हैं और साथ ही साथ में अटैचमेंट कैसे सेंड कर सकते हैं। अब आपका होमवर्क ये है कि अगर आप कोई ईमेल देखते हो, जैसे हम वेरिफिकेशन के लिए कोई भी ईमेल भेजते हैं, वेरिफिकेशन के लिए भेजते हैं, या कोई बंदा भेजता है, सपोज गूगल का, आप गूगल डॉट कॉम से कोई मैसेज आता है, अमेजोन से आता है, तो एकदम वो वेल डिफाइंड एच टी एम एल होता है। तो अब आप ये असाइनमेंट करोगे कि how to send H T M L with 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 Java program. तो आप एच टी एम एल कैसे इनेबल करोगे कि भैया आप उसको डिज़ाइन कर सको, उसमें लोगो वगैरह लगा सको, ये चीज़ आप करके और मुझे कमेंट सेक्शन में बताओगे। एक चीज़ और बताओगे, ये वीडियो कंप्लीट कैसी लगी कमेंट सेक्शन में बताइए। और ऐसा ही मैं बहुत ही यूजफुल वीडियो लाने वाला हूँ, तो जरूर चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगर चैनल सब्सक्राइब करना आप भूल जाओगे तो ये चैनल गायब हो जाएगा, फिर आप ढूंढोगे मिलेगा नहीं, तो इसलिए चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर दीजिएगा। अगर ये वीडियो अच्छी लगी, यूजफुल लगी, तो अपने फ्रेंड्स के बीच जरूर शेयर करिए। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो में, ऐसे ही वीडियो लाऊंगा जो धमाकेदार होगी और काफ़ी नॉलेजेबल होगी और काफ़ी इंटरेस्टिंग होगी। सो, अभी तक के लिए bye bye, take care and have a nice day और नाइट।